क्योंकि कुछ भी कीजिए बस आपको कॉन्फिडेंस आना चाहिए। आप उसके लिए अगर एनसीईआरटी पढ़ने से आपका कॉन्फिडेंस आता है तो पढ़िए, जो हो सकता है कीजिए, चैप्टर पे आपको कॉन्फिडेंस बस आना चाहिए। इस बात का सबसे ज़्यादा हमको दुख हुआ जब हम आके क्वेश्चन मिलाए, सबसे ज़्यादा बुरा यही लग रहा था, अगर उसको पढ़ लिए रहते तो और ज़्यादा क्वेश्चन सही हो सकता था। हेलो एवरीवन, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है उन सभी के लिए जो इस बार NEET एग्ज़ाम देने वाले हैं। अब NEET एग्ज़ाम में मात्र पाँच दिन बचे हैं, सिर्फ पाँच दिन बचे हैं NEET एग्ज़ाम में। अब तक आपने जो भी पढ़ा, जहाँ से भी पढ़ा, जो कुछ भी किया, बहुत अच्छा किया। अब लास्ट के पाँच दिनों में आपका क्या अप्रोच होना चाहिए वो मैं इस video में बताने वाला हूँ। अब तक आपने जो किया वो चीज़ आपको अब नहीं करना है। जहाँ से भी जितना भी पढ़ा, कोचिंग मॉड्यूल, जहाँ जहाँ जो जो किया, अब से आपका बिल्कुल डिफरेंट अप्रोच होने वाला है। इस video में मैं सब कुछ बताने वाला हूँ कि आखिर आपको करना क्या चाहिए लास्ट के पाँच दिनों में। आगे मैं बताने वाला हूँ कि लास्ट के 4-5 दिनों में मेरा क्या अप्रोच था, मैंने क्या-क्या फॉलो किया था, ताकि आपको ये पता चल सके कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले एक क्वेश्चन जो बहुत ही ज़्यादा पूछा जा रहा है, मतलब टेलीग्राम पे, यूट्यूब पे, सब जगह एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं आप लोग कि maharevision जो अभी चल रहा है, बहुत सारे टीचर्स जो अभी maharevision स्टार्ट कर रहे हैं, वो अटेंड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और मैंने अटेंड वो किया था कि नहीं, maharevision attend करने से कोई बेनिफिट होगा भी या नहीं होगा, ये सब आप जानना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं ये बता देता हूँ कि मैंने अटेंड किया था या नहीं। तो हाँ, मैंने अटेंड किया था। फिजिक्स मैंने आपको बताया था कि मैंने फिजिक्स एम आर सर से पढ़ा है, और फिजिक्स का जो सर ने maharevision किया था पूरे क्लास इलेवेंथ का और पूरे क्लास ट्वेल्थ का, उसे मैंने अटेंड किया था। और आपको ये अटेंड करना चाहिए या नहीं, ये आपकी प्रिपरेशन पे डिपेंड करता है। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी प्रिपरेशन पे ही डिपेंड करता है। कोई दूसरा आपको बोल दे हाँ कर लो या नहीं करो, तो उसको आपको नहीं फॉलो करना चाहिए। मैं आपको एक कंडीशन बताता हूँ, उसके बाद आप खुद जज कीजिएगा कि आपको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जैसे आपका कोई चैप्टर स्ट्रॉन्ग है, आपने उसे अच्छे से मतलब रिवीजन कर लिया है, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कर लिया है, मतलब उस चैप्टर के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बन जाते हैं, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है maharevision करने का। आप उस चैप्टर को अपने ही नोट से रिवाइज कीजिए। लेकिन अगर आपका वो चैप्टर स्ट्रांग नहीं है, आपको उस चैप्टर में डर लग रहा है, आप उस चैप्टर के कॉन्सेप्ट भूल रहे हैं या बहुत पहले रिवाइज किए थे, कुल मिला के आपको चैप्टर पे कॉन्फिडेंस नहीं है, तो आपको अटेंड जरूर करना चाहिए। आप ये गौर कर रहे हैं, मैं चैप्टर वाइज बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि maharevision मतलब स्टार्ट किए, स्टार्टिंग से लेके तो पूरा जितना भी 20 घंटा का वीडियो है पूरा देख लिए, ऐसा नहीं। आप अपने नीड के अकॉर्डिंग देखिए कि आपको अगर मतलब 4-5 चैप्टर आपका वीक है, आपको 4-5 चैप्टर में ही कॉन्फिडेंस नहीं है, डर लग रहा है, तो आप मात्र उस 4-5 चैप्टर का ही देखिए, बाकी जो चैप्टर स्ट्रॉन्ग है उसका देखने का कोई ज़रूरत नहीं है। अपने टाइम को सही जगह यूटिलाइज कीजिए और पढ़ाई कीजिए, अपने नोट्स का रिवीजन कीजिए, और जो चैप्टर स्ट्रॉन्ग नहीं है जिसमें डर लग रहा है बस उसी का देखिए। मेन जो यहाँ खेल है, मेन सब कॉन्फिडेंस का ही खेल है एग्जाम में भी।
अगर आपको कॉन्फिडेंस है तो आप आता हुए नहीं आते हुए भी आप अच्छा कर लीजिएगा, आपको कॉन्सेप्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है उसे कोई मतलब नहीं। अगर आपको सब आ भी रहा है फिर भी अगर आप में कॉन्फिडेंस नहीं है, अपने आप पे विश्वास नहीं है कि आप कर सकते हैं, तो कोई आपको नहीं बचा सकता है। जितना भी कोई भी एग्जाम है सब में कॉन्फिडेंस से ही चलता है। अगर आपको कॉन्फिडेंस है अपने आप पे तो आप अच्छा करके ही आइएगा। इसलिए अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं लग रहा है चैप्टर में तो आप ज़रूर जाके देखिए, क्योंकि कुछ भी कीजिए बस आपको कॉन्फिडेंस आना चाहिए। आप उसके लिए अगर एनसीईआरटी पढ़ने से आपका कॉन्फिडेंस आता है तो पढ़िए, जो हो सकता है कीजिए, चैप्टर पे आपको कॉन्फिडेंस बस आना चाहिए। और बायो का जो मैंने maharevision attend किया था उसमें मैंने पूरा नहीं किया था, एलेवेंथ के किया था और कुछ स्टार्टिंग के 4-5 चैप्टर का ही किया था, जो चैप्टर में मुझे डर लग रहा था। बाद में जब जैसे चैप्टर आगे बढ़ता गया तब मुझे लगता है कि हाँ ये तो मुझे आता है, मतलब बढ़िया से आता है, देखने से फालतू का टाइम भी वेस्ट होगा, इससे बढ़िया मैंने अपने नोट से रिवीजन किया था। तो जिस चैप्टर में आपको कॉन्फिडेंस नहीं है बस उसी के अटेंड कीजिए, सिंपल, that's it. तो ये डाउट मैंने क्लियर कर दिया कि maharevision आपको करना चाहिए या नहीं। और एक बात, maharevision अगर आपको करना है तो आप जिस टीचर से साल भर पढ़े हैं, आप जिस टीचर से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है उसी टीचर का कीजिए अगर वो करा रहे हैं तो। ऐसे किसी नया टीचर का कीजिएगा तो आपको समझने में भी टाइम ज़्यादा लगेगा। इससे बढ़िया आप अपना नोट्स से ही रिवीजन कीजिए। जो जिस चैप्टर में आपको कॉन्फिडेंस नहीं है उसमें आपने देख लिया, बाकी पूरा का पूरा रिवीजन, मेन फोकस जो अभी रिवीजन पे होना चाहिए लास्ट के कुछ दिनों में, वो आपको प्योरली नोट्स पे ही होना चाहिए, अपने नोट्स पे। जो आपने इतने दिनों से मेहनत करके मतलब पढ़ पढ़ के जो भी नोट्स अपने से बनाया है, सिर्फ और सिर्फ उसी को अभी आपको रिवीजन करना चाहिए। बिल्कुल अच्छे तरीक़ा से मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करना चाहिए, क्योंकि वही एक चीज़ है जो आपको एग्जाम में याद आएगा। आप जब क्वेश्चन पढ़िएगा, अगर क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो आंख जब बंद कीजिएगा तो वही नोट्स का पेज आपके दिमाग में आएगा। इसलिए आप अभी उस नोट्स को जितना बार हो सकता है अच्छे से रिवीजन कीजिए, हल जल्दबाजी में नहीं कीजिए, मतलब उसका इमेज अपने दिमाग में बैठाने का कोशिश कीजिए। जब पूरा चैप्टर पढ़ लीजिए तो आंख बंद करके पूरा पेज को एक बार सोचिए कि यहाँ मैंने ये लिखा था, यहाँ ये लिखा था, पूरा पेज का फोटो दिमाग में आना चाहिए। इस तरह से रिवीजन कीजिए डिटेल में एकदम। और मैं अपना बताऊँ तो मैंने फिजिक्स में जो मैंने बताया कि मैंने maharevision attend किया था, नोट्स भी पढ़ा था, सब चीज़ करके मैं जो एग्ज़ाम दे के जो मैं निकला था NEET exam का, सबसे ज़्यादा हमको दुख किस बात का हुआ था कि फिजिक्स में मैंने maharevision भी अटेंड किया था, अपने नोट्स को भी पढ़ा था, जो थ्योरी पोर्शन है वो सारा पढ़ लिया था, लेकिन जो क्वेश्चन प्रैक्टिस जो सर करवाते थे क्लास में और जो मैंने लिखा था वो क्वेश्चन का मैंने रिवीजन नहीं किया था। इस बात का सबसे ज़्यादा हमको दुख हुआ जब हम आके क्वेश्चन मिलाए, सबसे ज़्यादा बुरा यही लग रहा था, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन जो क्लास नोट्स में किया हुआ है वही सब क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा फॉर्मेट चेंज करके NEET exam में आया था। अगर उसको पढ़ लिए रहते तो और ज़्यादा क्वेश्चन सही हो सकता था। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप जो अपने नोट्स बनाए इतने दिनों में उससे तो रिवाइज कीजिए ही, और जो क्लास में क्वेश्चन प्रैक्टिस हुआ है उसको भी आप एक बार देख के जाइए।
ऐसा नहीं मतलब पूरा बनाने मत बैठ जाइए लास्ट टाइम पे, और जो डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है उसको तो बिल्कुल मत बनाइए, बनाने में अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए। मतलब इजी क्वेश्चन है तो उसको बनाइए, ऐसे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन को आप बिल्कुल मत छूइए। एग्जाम में भी उतने डिफ़िकल्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं, क्लास में सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बताया जाता है। और जो क्वेश्चन आपने लिखे हैं अपने नोट्स में या आपके क्लास में जो भी हुआ है, आपके पास पीडीएफ है जो भी है, उसको आप पढ़ के जाइए, क्वेश्चन पढ़िए, उसका आंसर पढ़िए, कैसे सॉल्व हुआ है, सारा क्वेश्चन को आप देख के जाइएगा। जो आपने क्लास में पढ़ा है, जो आपने क्लास में बनाया है, वो सारा क्वेश्चन को आपको देख के ही जाना है, क्योंकि एग्जाम में उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आता है। और रहा बात टेस्ट का, तो टेस्ट के लिए मैं आपको बता दूं कि अगर आपका मार्क्स अच्छा आ रहा है टेस्ट में, आपने रिवीजन कर लिया, आपको किसी चैप्टर में वैसे डर नहीं है, आपका अच्छा प्रिपरेशन लेवल है, तो टेस्ट दीजिए, डेली टेस्ट दीजिए, एग्जाम से एक दिन पहले भी टेस्ट दीजिए। और अगर आपको कंडीशन मेरा वाला जैसा था उस टाइप का कंडीशन है, आपको लग रहा है कि डर लग रहा है कि पता नहीं क्या होगा नहीं होगा, चैप्टर पे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, तो अभी आप टेस्ट देना बंद कर दीजिए। इतने दिनों में आपने जो भी टेस्ट दिया होगा उसमें तो आप सीख ही गए होंगे कि कैसे पेपर को अटैम्प्ट किया जाता है, कौन सा पोर्शन मुझे पहले करना है, सबका अलग अलग होता है कि पहले मुझे बायो करना है, तब फिजिक्स करना है, तब केमिस्ट्री करना है। उस जो आपका होगा वो तो आपको पता चल ही गया होगा। सिली मिस्टेक कम करना आप सीख गए होंगे। बबलिंग के लिए टाइम बहुत कम लगता है, मतलब स्टार्टिंग में बबलिंग में बहुत टाइम लगता है, लेकिन आप जब प्रैक्टिस ज़्यादा करते हैं तो बबलिंग टाइम भी आपका कम होता है। ये सब चीज़ आप सीख गए होंगे। अब लास्ट के दो चार दिनों में अगर आपको नहीं कॉन्फिडेंस आ रहा है चैप्टर्स पे, तो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन कीजिए, पूरे अच्छे से रिवीजन कीजिए। और पीवाईक्यू का मैं जब बोल रहा था, और टेस्ट जो है वो पीवाईक्यू वाला दीजिए। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि पिछले साल का, अभी चौबीस है तो तेईस का, बाईस का, कम से कम दो से तीन साल का आप टेस्ट दीजिए। मैंने भी दिया था, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल मिलेगा। आप जब एग्जाम दे के आइएगा तब आपको पता चलेगा कि हाँ इससे बहुत ज़्यादा हेल्प हुआ है। मतलब पूरा का पूरा बाईस का पेपर लेके बैठ जाइए और टेस्ट दीजिए। या नहीं तो मैंने जैसे किया था, जैसे मैंने पूरा बायोलॉजी रिवीजन कर लिया, उसके बाद मैंने तेईस में एग्जाम दिया था तो बाईस का, इक्कीस का, बीस का, उन्नीस का, सबका बायो का सिर्फ पोर्शन मैंने पूरा सॉल्व किया था। सिर्फ बोटनी जूलॉजी को पहले मैंने पूरा सॉल्व कर लिया था। उसके बाद फिर जब मैंने फिजिक्स का पूरा रिवीजन मेरा कंप्लीट हुआ, तब मैंने फिजिक्स का दो तीन साल का पीवाईक्यू को पूरा सॉल्व किया था, जब बाईस का, इक्कीस का, उन्नीस का, इस तरह करके। फिर केमिस्ट्री का, केमिस्ट्री का मैं एक दो ईयर का ही कर पाया था, नहीं कर पाया था, जो कि मेरा गलती था, करना चाहिए था। तो आपको मैं इसी तरह बोल रहा हूँ कि आप पूरा चैप मतलब पूरा टेस्ट लेके बैठ के आराम से दीजिए, नहीं तो आप जैसे एक पूरा बायोलॉजी का कर लिए तो पूरा बायोलॉजी का आप दीजिए, जैसे तेईस का पेपर का आप पूरा बायो सॉल्व कीजिए, फिर बाईस का पेपर का पूरा बायो सॉल्व कीजिए, इस तरह करके कम से कम दो से तीन ईयर का पीवाईक्यू आप सॉल्व कीजिए, आपको इससे बहुत हेल्प मिलेगा, करना ही चाहिए आपको। और लास्ट के दिनों में ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल आराम होकर सिर्फ पढ़िए, अपने नोट्स से रिवीजन कीजिए, एन सी ई आर टी पढ़िए। एन सी ई आर टी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, बायो में एन सी ई आर टी का रिवीजन कीजिए, पढ़िए और एकदम मतलब शांति से बस रिवीजन कीजिए, ज़्यादा टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। मैंने पहले भी बोला था कि सारा खेल कॉन्फिडेंस का है। आपको उस दिन एग्ज़ाम वाले दिन अपने आप पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ मैंने प्रिपरेशन किया है। आपका जितना भी प्रिपरेशन हुआ है, कम हुआ है ज़्यादा हुआ है, सिलेबस अगर नहीं भी हुआ है कंप्लीट, तो भी बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ एग्ज़ाम दीजिए। जो होगा देखा जाएगा, हमको एकदम फुल अपना हंड्रेड परसेंट देना है एकदम अच्छे से। और एक चीज़ हमेशा अपने माइंड में रखिए कि आप बस एक गवर्नमेंट सीट के लिए फाइट कर रहे हैं। आप जो इतना मेहनत कर रहे हैं सिलेक्शन लेने के लिए, सिर्फ और सिर्फ एक गवर्नमेंट सीट के लिए। आप ऐसा बिल्कुल नहीं सोचिए कि पच्चीस लाख बच्चा, तीस लाख बच्चा एग्जाम दे रहा है, वो सोच के आपको डीमोटिवेशन नहीं होगा। क्योंकि आपको चाहिए क्या, आपको तो सिर्फ एक गवर्नमेंट सीट चाहिए और आप फाइट उसी के लिए कर रहे हैं। तो लास्ट दिन तक भी एग्जाम तक आप यही दिमाग में रखिए कि मुझे बस एक सीट चाहिए और मैं बस उसके लिए एग्ज़ाम दे रहा हूँ। बिल्कुल यही सोच के अपना एग्ज़ाम दीजिए, बिल्कुल अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए। All the very best.